हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ अच्छे ही होंगे। तो आज मैं दिखाने जा रही हूँ कुछ अलग टॉपिक पे बात करने जा रही हूँ आप लोगों के बीच में। और मेरे वीडियो पे अगर नया है तो लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। सो दोस्तों, मैं आज आप लोगों को कुछ नई चीज़ें दिखाऊंगी जो कि देख सकते हैं आप लोग। मेरे twins baby गर्ल क्या कर रही है, क्या कर रही हो भाई?
ये देखो।
क्या है ये चीज़?
ना।
नेल है?
हाँ।
और ये कहाँ से, असली है कि नकली है?
अ, नकली।
नकली किस चीज़ से है ये?
अ, इतनी, अम, क्या बोला जाता है इसका?
क्या हाँ, ये फ्लावर है ये ना?
हाँ।
कहाँ से तोड़ के लाई हो?
अ, गया तो उ- उधर ही।
तो आप लोग देख सकते हैं ये हाथ में बहुत सारे, ये देख सकते हैं आप लोग। तो बचपन में कौन ऐसा काम किया आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा। उससे पहले मैं आप लोगों को ये बस अभी टेलर दिखा रही हूँ, उसके बाद से मैं असली रूल दिखाऊंगी, असली पिक्चर दिखाना भी बाकी है। तो मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ कि ये किस फ्लावर से बना है दोस्तों, जो कि नेल बनाकर। और देखिए पूरा नाखून पॉलिश भी मेरा ख़त्म कर दिया ये लड़की, पूरा एक भी मतलब मुझे मौका ही नहीं मिलता है कि कभी मैं नाखून पॉलिश लगा लूँ। देख सकते हैं आप लोग मेरा हाथ कैसे कैसे है। देखिए मैं मांग कर मैं कहीं और से लगाई थी, मैं अपने मतलब मझली भाभी के घर गई थी तो उनसे मांग कर नाखून पॉलिश लगाई और ये पूरा सूखा पड़ गया है क्योंकि इधर कोई अभी मतलब आने वाला कोई आया नहीं है ना, तो इसकी वजह से मैं ले नहीं पाई। तो मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ किस फ्लावर से है ये, ठीक ना। तो आप लोगों को मैं दिखा रही हूँ, तो आप लोग देख सकते हैं। और कितने लोग पहचान भी गए होंगे, जो ख़ास तौर से गांव के लोग होंगे वो लोग पहचान गए होंगे कि ये किस चीज़ का है, ये ये कौन सा फ्लावर है। तो जी मैं बता दूं ये कौन सा फ्लावर है। और जो इसकी पत्तियां हैं आप लोग देख सकते हैं, पूरा चौड़ा चौड़ा सा है बिल्कुल, आप लोग देख सकते हैं। इसके फ्लावर बहुत ही अच्छे मुझे तो लगते हैं। ये अभी मतलब वो हो गया ना, मुरझा गया है, लेकिन जब सही रहता है ना, सुबह मॉर्निंग में इसको तोड़ने जाता है तो पूरा खिला खिला सा रहता है। तो फ़िलहाल ये लेकर जब आई है लड़की तो मैं थोड़ा सा टाइम नहीं था मेरे पास क्योंकि मैं काम कर रही थी, तो मैं नहीं दिखा पाई आप लोगों को, ठीक है ना। तो आप लोगों को मैं ये दिखा रही हूँ <clears throat> जो कि ये फ्लावर, इसका नाम है vaijanti, इसका vaijanti नाम है, जो कि इसमें बहुत ही अच्छे अच्छे फ्लावर्स हैं। हम लोग भी मतलब बता दें कि छोटे ही रहते थे ना, तो इसमें का ये सीड्स मतलब ये जो था ना, तो इसमें का ये देख सकते हैं आप लोग, देखिए यही ऐसे हम लोग भी निकाल कर यही काम करते थे। और ख़ास तौर से जहाँ मतलब नमी पानी वगैरह रहता है ना, पोखरी जैसे तालाब, तो उसके साइड में ये सब होता है। तो देखिए इसी तरह से निकाल निकाल कर और हम लोग अपने नाखून पे इस पे नल पे लगा लेते थे और लगाकर इसको नाखून पॉलिश से पॉलिश कर लेते थे। मतलब कोई भी कलर रहता था तो उसको उसी से कर लेते थे। तो आप लोग देख सकते हैं इधर मेरी twins baby, दिखाओ इधर जी, बढ़िया से हाथ दिखाओ, दिखाओ बढ़िया से।
नहीं, पुलिस खत्म हो जा रहे हैं हमने।
चलो दिखाओ इधर। नहीं, अब लगाना नहीं है नखुन पर। तो आप लोग देख सकते हैं, देखिए बिल्कुल लग रहा है ना राक्षस का एकदम बिल्कुल वो लग रहा है। हाँ राक्षस का एकदम बिल्कुल नहीं लग रहा है। तो मैं आप लोगों को दिखा दूँ ये वाला, ठीक ना। तो इसमें से निकाल निकाल कर और मेरी twins baby गर्ल हाथ में पूरा लगाई है अपने नेल पे। और ये उसकी पत्तियाँ है। और बीच में से जब ये थोड़ा सीजन जब ख़त्म होगा ना, तो जून जुलाई तक, जून जुलाई तक ये पूरा मतलब इसमें से सीड्स निकलेंगे अंदर से, वाइट वाइट कलर का, थोड़ा सा ब्राउन हो सकते हैं, ब्लैक में हो सकते हैं। तो इसमें से जब निकलेंगे ना तो उसका माला बच्चे, बच्चे बनाते हैं बहुत सारा, मतलब माला इसको मतलब बहुत ही अच्छा लगता है वो माला बनाकर पहनने में। तो इसको मतलब कृष्ण भगवान भी धारण करते थे, ऐसा मतलब कहा गया है। तो मैंने देखा है, मतलब बताया गया है, तो इसकी वजह से मैं कह रही हूँ। तो यही है आप लोगों के बीच में मैं दिखा दे रही हूँ, ठीक है ना। तो ये सब होते हैं गांव के बच्चे जो तरह तरह का वैज्ञानिक वाला काम करते हैं। तो ये अभी आप लोग देख सकते हैं इनको। आप क्या करने जा रहे हो भाई? तो ये हुए हैं गुस्सा, क्योंकि घर छोड़कर दिन भर कह रहा है ना, गर्मी की छुट्टियां पड़ गई है, स्कूल की छुट्टियां पड़ गई है, तो ये दोनों को दोनों कह रहा है, इतना मतलब दौड़ रहे हैं, धूप रहे हैं, धूप में घूम रहे हैं सब। और ये जनाब सिर्फ मैच खेल रहे हैं, सिर्फ मैच खेल रहे हैं।
भैया मैच खेलनी है।
आ कहिए मैच खेलनी है? आज नहीं खेले हो, आज काम था घर पे तो नहीं खेले हो, लेकिन अभी अपना हुलिया देख लो कैसे बने हो, देख लो। तो ये इनको पड़ी है मार, क्या पड़ी है? मार पड़ी है, वो भी किससे? डंटा से पड़ी हुई है। और कौन मारा है? इनके डैडी मारे हैं। तो कुछ खाना पानी मिला नहीं है। और आँख में आप लोग देख सकते हैं क्या हुआ है, ये आप लोग ध्यान से देखिए, देख सकते हैं आंखों में क्या हुआ है, बिलनी हुआ है, बिलनी इसको बोलते हैं। हम्म? तो यही सब बात है, आप लोग देख सकते हैं। ये नल नेल बनाकर ये लड़की घूम रही है, ठीक है। तो ये है vaijanti ka phool। और अगर आप लोग नहीं जानते तो इसके बारे में डिटेल से आप लोग जान सकते हैं vaijanti ka phool का इसका क्या-क्या उपयोग होता है, इसका क्या मान्य है, और किस कारण से ये हुआ है, मतलब ये, ये वाला। और कृष्ण के बारे में ज़्यादातर जानकारी आप लोगों को मिलेगी इस vaijanti mala के स्वरूप से, ठीक है ना। तो आप लोग ये जाइए देखिए। और इसका तो फूल भी मतलब सुबह में चढ़ाया जाता है, जो भी देवी देवता को चढ़ाया जाता है तो चढ़ाते हैं, तो यही सब है। तो मुझे लगा कि एक इसके बारे में भी वीडियो बनाना चाहिए और दिखाना चाहिए आप लोगों को बीच में, ठीक है ना। तो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, ठीक है ना। तो अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा आप लोग, ठीक है। तो मैं आप लोगों को यही दिखाने की कोशिश की हूँ, ठीक है। तो बाय बाय। इसमें बाय बाय बोलो।
बोलो। स्कूल की छुट्टियाँ पड़ी हैं, बाकी घर पे भी पढ़ाई करना है, ठीक है ना?